आज हम लोग NPN TRANSISTOR के बारे में पढ़ेंगे। पिछले लेक्चर में हम लोग पीएनपी देखे थे, बट ये एनपीएन नहीं हो पाया था, तो आज हम NPN TRANSISTOR को स्टार्ट कर रहे हैं। NPN transistor, it is consist of three terminal, collector, base and emitter and three layer NPN. Okay, इसके थ्री टर्मिनल रहते हैं, कलेक्टर, बेस और एमिटर, और तीन लेयर एनपीएन लेयर होता है। तो यहाँ पे थ्री टर्मिनल देखो तो emitter, base and collector, three terminal and three layer N P N layer होते हैं। Okay, in this type of transistor P type semiconductor place in sandwich between two piece of N type semiconductor layer. इस प्रकार का जो TRANSISTOR होता है उसमें पी टाइप का जो मटेरियल होता है वो एन टाइप के मटेरियल के बीच में प्लेस किया जाता है। तो यहाँ पे हम देख रहे हैं एनपीएन जो TRANSISTOR है उसमें पी टाइप का जो मटेरियल है वो एन टाइप के मटेरियल के बीच में प्लेस किया गया है। Okay, in which type of transistor, किसी प्रकार का जो TRANSISTOR होता है वो एनपीएन ले ले या पीएनपी TRANSISTOR ले ले, उसमें ये फंक्शन, फंक्शन जो होता है वो सेम होता है। ओके, हम ले रहे हैं फर्स्ट फंक्शन जो है, the function of transistor is middle section which is present as a very thin layer. जो मिडिल सेक्शन होता है वो बहुत पतला होता है। ये जो मिडिल सेक्शन जो है इसकी साइज जो होती है इमीटर के साइज या कलेक्टर की साइज से यदि कंपेयर करें तो इसका जो साइज होता है वो बहुत पतला होता है और लाइटली डॉप्ट भी होता है, बहुत कम डॉप्ट होता है। डॉप्ट का मतलब जो मटेरियल हम यूज़ करते हैं बहुत कम मटेरियल का यूज़ करते हैं। यहाँ पे सिलिकॉन हो या जर्मेनियम हो, यहाँ पे बहुत कम मटेरियल का यूज़ करते हैं और ये बहुत पतला लेयर होता है। ओके, इसके बारे में हम देखेंगे आगे। A transistor is combination of two PN junction that why it is considered as a combination of two diodes connected back to back. ये जो TRANSISTOR है पीएनपी है या एनपीएन जो TRANSISTOR है, इसमें दो पीएन जंक्शन या एनपीएन, एनपी जंक्शन डायोड जो है वो कनेक्ट रहता है बैक टू बैक। एक प्रकार से डायोड का जो सिंबल देखें, हम लोगों के पास डायोड जो होता था, एक मिनट, जो डायोड हम लोगों के पास होता था, डायोड का क्या होता था, एक एन पी दो लेयर होते थे और दो टर्मिनल होता था जिसे एन टर्मिनल और पी टर्मिनल कहते थे। ओके, सेम यही फंक्शन है, दो डायोड को क्या किया गया है, कनेक्ट कर दिया गया है। यहाँ पे N P diode and P N diode, okay, back to back दोनों को कनेक्ट कर दिया गया है। इमीटर, इमीटर के बारे में कुछ समझें तो this segment is on the left side of the transistor, it is moderately size and heavily doped. Emitter जो होता है TRANSISTOR के लेफ्ट साइड कनेक्ट रहता है और ये मॉडरेटली साइज का होता है और बहुत अधिक डॉप्ड होता है। ओके, तो ये इमीटर जो है, यहाँ पे इमीटर शो किया गया है, ये TRANSISTOR का लेफ्ट साइड है। ओके, और ये साइज में जो होता है कलेक्टर के साइज से ये थोड़ा छोटा साइज का होता है। इसकी जो ब्लॉक होता है, इसका जो ब्लॉक वो थोड़ा छोटा होता है कलेक्टर के साइज से, इसलिए हम इसे मॉडरेटली साइज बोल रहे हैं यहाँ पे। और हैवली डॉप्ट होता है, सबसे अधिक डॉप्ट होता है यहाँ पे। नेक्स्ट बात करें base. This segment is at the centre of the transistor, it is thin and lightly doped. Base जो होता है वो TRANSISTOR के सेंटर पे होता है, बीच में होता है, और ये बहुत पतला और बहुत कम डॉप्ट होता है। यहाँ पे देखें तो बेस जो है वो TRANSISTOR के सेंटर में है, बीच में है, और ये बहुत पतला लेयर, इसका जो साइज होता है वो बहुत पतला होता है। यहाँ तो ब्लॉक डायग्राम जो देख रहे हैं वो थोड़ा सेम साइज का बना हुआ है। ओके, ये बहुत पतला होता है और बहुत कम डॉप्ट होता है। ओके, यदि हम रियली इसका ब्लॉक डायग्राम बनाएं तो हम लोगों के पास ब्लॉक डायग्राम जो बनता है वो कुछ ऐसे बनेगा। ओके, ये मेरा एन, ये पी और ये मेरा एन है। ओके, ये मेरा एन है। तो यहाँ पे हम साइज देखें तो इसका जो साइज है थोड़ा छोटा है कलेक्टर से, ये कलेक्टर है, ये मेरा इमीटर है और ये मेरा बेस है, ये मेरा बेस है। ओके, ये मेरा सेम साइज होता है, बट यहाँ पे जो हम फिगर लिए हैं, ये मेरा फिगर के थ्रू हम समझा रहे हैं आप लोगों को, तो यहाँ पे जो साइज होगा बेस का वो छोटा होगा, बहुत छोटा होगा और बहुत कम डॉप्ट होगा। यहाँ पे जो मटेरियल यूज़ करेंगे बहुत कम मटेरियल का यूज यहाँ पे डॉपिंग करेंगे यहाँ पे। ओके, नेक्स्ट जो बात कर रहे हैं कलेक्टर के बारे में, this segment on the right side of the transistor, ये जो होता है TRANSISTOR के राइट साइड में होता है यहाँ। ओके, And it is layered more size than the emitter and moderately doped. Okay, emitter से यदि कंपेयर करें तो इसका जो साइज होता है कलेक्टर का बहुत अधिक होता है। इमीटर का जो ब्लॉक का साइज होता है बहुत अधिक बड़ा होता है और ये मॉडरेटली डॉप्ट होता है, मतलब इमीटर जितना डॉप्ट है बहुत हाईली डॉप्ट है, इससे थोड़ा कम डॉप्ट होता है ये। ओके, ये तो था हम लोगों के कंस्ट्रक्शन समझ ले एनपीएन के बारे में, NPN TRANSISTOR के बारे में। और यदि इसके वर्किंग प्रिंसिपल के बारे में समझें तो एक minute, working principle of the transistor. Okay, तो सबसे पहले हम एक फिगर ले लें इसका। वर्किंग प्रिंसिपल जो इसका है, फर्स्ट जो है वो बोल रहा है the forward bias is applied across the emitter base junction and reverse bias is applied across the collector base junction. Okay, मतलब बोल रहा है जो इमीटर बेस जंक्शन जो होता है, ये मेरा इमीटर है और ये मेरा बेस है, ये हमेशा फॉरवर्ड बायस में ही कनेक्ट करेंगे, वो पीएनपी हो या एनपीएन हो, तो हम हमेशा फॉरवर्ड बायस में कनेक्ट करेंगे। यदि आप लोगों को फॉरवर्ड बायस नहीं समझ में आ रहा है तो हम डायोड का लेक्चर यहाँ पे है, डायोड आप लोग देख लीजिए वहाँ पे कैसे हम फॉरवर्ड बायस में कनेक्ट करते हैं डायोड को। ओके, तो हमेशा हम इसे क्या करेंगे, फॉरवर्ड बायस में कनेक्ट करेंगे। और जो कलेक्टर बेस टर्मिनल है, ये कलेक्टर और बेस टर्मिनल जो है, इसे हम हमेशा रिवर्स बायस में कनेक्ट करेंगे। ओके, वो पीएनपी TRANSISTOR हो या NPN TRANSISTOR हो। नेक्स्ट जो बोल रहा है the forward bias voltage VEB, जो मतलब फॉरवर्ड बायस वोल्टेज जो अप्लाई किए हैं वो मेरा वीईबी वोल्टेज है, small as compare to the reverse bias voltage VCB। जो मेरा फॉरवर्ड बायस वोल्टेज होता है, ये मेरा वीईबी जो वोल्टेज है फॉरवर्ड बायस वोल्टेज, वो बहुत कम होता है रिवर्स बायस वोल्टेज से, वीसीबी वोल्टेज से। Okay, the emitter of the transistor is heavily doped, emitter जो है वो मेरा हैवीली डॉप्ड है। चलिए ठीक है। When forward bias across the emitter, the majority charge carrier are moved toward the base. This cause the emitter current IE. जो हम फॉरवर्ड बायस यहाँ पे वोल्टेज अप्लाई किए हैं, तो यहाँ पे एन जो टाइप है, एन टाइप मटेरियल जो हम यूज़ किए हैं यहाँ पे, एन टाइप मटेरियल, इसका मेजोरिटी चार्ज कैरियर जो है वो इलेक्ट्रॉन्स है। यदि मेरा पी टाइप होता तो वहाँ पे मेजोरिटी चार्ज कैरियर होल होता है। ओके, होल की संख्या बहुत अधिक होती तो मेजोरिटी चार्ज कैरियर होल होता, बट यहाँ पे एन टाइप का यूज किया है तो यहाँ पे मेजोरिटी चार्ज कैरियर जो होगा वो मेरा इलेक्ट्रॉन्स होगा। ओके, इलेक्ट्रॉन्स होगा। अब ये इलेक्ट्रॉन्स क्या करेगा, ये यहाँ पे निगेटिव चार्ज है, ये मेरा पॉजिटिव चार्ज है, ये देखो ये मेरा निगेटिव है, ये मेरा पॉजिटिव टर्मिनल है। पॉजिटिव टर्मिनल जो होता है इलेक्ट्रॉन्स को क्या करता है, अट्रैक्ट करता है। तो पॉजिटिव टर्मिनल जो है वो अट्रैक्ट करेगा। ओके, अट्रैक्ट करेगा अपने साइड। और पीस जो मटेरियल है, पी टाइप मटेरियल, ये पी टाइप मटेरियल बेस में जो बीच में है, ये क्या रखेगा अपने आप में, होल्स। मेजोरिटी चार्ज कैरियर को क्या, मेजोरिटी चार्ज कैरियर क्या होगा पी टाइप में, होल्स होगा, क्योंकि होल्स की संख्या सबसे अधिक होती है पी टाइप मटेरियल में, तो यहाँ पे होल्स होंगे। अब बताओ ये जो इलेक्ट्रॉन्स जो है वो मूव करेगा पॉजिटिव चार्ज के तरफ और होल्स जो है वो मूव करेंगे निगेटिव चार्ज के तरफ। ये दोनों क्या होगा, यहाँ पे कंबाइंड हो जाएंगे, दोनों कंबाइंड करेंगे इलेक्ट्रॉन्स और होल्स, और यहाँ पे आई करंट फ्लो करना स्टार्ट कर देगा। Okay, positive to negative I current flow करना स्टार्ट कर देगा। I current मेरा फ्लो करने लगा, I current flow कर दिया। अब देखेंगे यहाँ पे the electrons enter into the P type material and combined with hole. चलो होल के साथ कंबाइंड हो गया, जो पी टाइप मटेरियल में जो इलेक्ट्रॉन्स गया है वो होल्स के साथ कंबाइंड हो गया, क्योंकि पी टाइप जो है वो होल्स अपने आप में रखा है। और यहाँ पे जो होल्स की संख्या देखें, यहाँ पी टाइप में होल की संख्या देखें तो बहुत कम है, क्योंकि इसका साइज जो है बहुत पतला है और लाइटली डॉप्ट होता है, बहुत कम डॉप्ट होता है, तो यहाँ होल्स की संख्या बहुत कम होगी एज कंपेयर टू इलेक्ट्रॉन्स की संख्या से। तो इलेक्ट्रॉन्स जो है वो तो बच जाएगा, यहाँ पे जितना इलेक्ट्रॉन्स है उतना तो होल्स है उतना कंबाइंड हो गया, और जो इलेक्ट्रॉन्स बचा वो क्या करेगा, वो फिर से कलेक्टर साइड मूव करना स्टार्ट कर देगा। अब देखो कैसे कर रहा है यहाँ पे। Okay, the base of NPN transistor is lightly doped. जो बेस है NPN TRANSISTOR का वो लाइटली डॉप्ड है, बहुत कम डॉप्ड है, due to which only a few electrons are combined, जिसके कारण बहुत कम इलेक्ट्रॉन्स जो है वो कंबाइंड हो रहे हैं होल्स के साथ। Okay, and remaining constitutes the current IB. जो यहाँ पे कंबाइंड हुए हैं उसके कारण यहाँ पे आईबी करंट फ्लो करना स्टार्ट कर दिया। ओके, ये आईबी करंट, यहाँ ये आईबी करंट देख रहे हैं, वो फ्लो करना स्टार्ट कर दिया। Positive to negative current flow करता है तो करंट ऐसे फ्लो करेगा। ओके, और इलेक्ट्रॉन्स जो है वो ऐसे फ्लो करेगा उसके अपोजिट डायरेक्शन में। चलो ठीक है, आईबी करंट फ्लो करने लगा यहाँ पे। अब हम देखेंगे नेक्स्ट, The reverse potential of the collector region applied the high attractive force on the electrons reaching collector. Uh, collect the electrons at the collector. अब यहाँ पे इलेक्ट्रॉन्स की संख्या बच गई, बहुत अधिक बच गई, क्योंकि जितना होल्स था उतना तो कंबाइंड कर लिया और आईबी करंट फ्लो करने लगा। जो इलेक्ट्रॉन्स बचे अब क्या करेगा, यहाँ पे पॉजिटिव टर्मिनल अप्लाई है और ये निगेटिव है। पॉजिटिव क्या करता है, इलेक्ट्रॉन्स को अट्रैक्ट करता है, तो ये इलेक्ट्रॉन्स जो है वो कलेक्टर साइड फ्लो करना स्टार्ट कर देंगे। ओके, और एन हमको पता है, एन टाइप मटेरियल जो होता है क्या रखता है, अपने आप में इलेक्ट्रॉन्स रखता है, इलेक्ट्रॉन्स। और यहाँ से भी इलेक्ट्रॉन्स जा रहा है, ये भी इलेक्ट्रॉन्स ही हैं बहुत, बट यहाँ पे माइनॉरिटी चार्ज कैरियर बहुत कम होते हैं, जिसे हम होल बोल रहे हैं। यहाँ पे होल्स, यहाँ एन टाइप में माइनॉरिटी चार्ज कैरियर होंगे। मेजोरिटी चार्ज कैरियर क्या हुआ, इलेक्ट्रॉन्स हुआ एन टाइप में, और माइनॉरिटी चार्ज कैरियर क्या हुआ, वो होल्स हुए। एक बार हम माइनॉरिटी और मेजोरिटी के बारे में समझ लें। जैसे हम लोगों के पास यहाँ पे एक, ये मेरा पी है, ओके, और ये मेरा एन है। यदि बात करें पी टाइप में मेजोरिटी चार्ज कैरियर क्या है, तो हम बोलेंगे होल्स हैं, मेजोरिटी चार्ज कैरियर होल्स हैं। क्यों? क्योंकि पी टाइप मटेरियल में होल्स की संख्या सबसे अधिक होती है। और यदि बोले पी टाइप मटेरियल में माइनॉरिटी चार्ज कैरियर क्या है, तो इलेक्ट्रॉन्स है। हम यहाँ पे क्या बोलेंगे, इलेक्ट्रॉन्स है, क्योंकि minority charge carrier P type material में बहुत कम होते हैं। अब बात करते हैं एन टाइप मटेरियल में। यदि बोले एन टाइप मटेरियल में मेजोरिटी चार्ज कैरियर क्या है, तो हम बोलेंगे इलेक्ट्रॉन्स है। यहाँ तो होल्स थे और यहाँ मेजोरिटी चार्ज कैरियर हो जाएंगे इलेक्ट्रॉन्स। और यदि बोले माइनॉरिटी चार्ज कैरियर क्या है, तो हम बोलेंगे होल्स है, क्योंकि होल्स की संख्या बहुत कम होती है। ओके, तो ये हम लोगों का माइनॉरिटी मेजोरिटी चार्ज कैरियर है। अब यहाँ पे हम देखें तो एन टाइप जो मटेरियल है यहाँ पे होल्स की संख्या बहुत कम होगी और इलेक्ट्रॉन्स यहाँ से इससे चला है, पी टाइप मटेरियल से इलेक्ट्रॉन्स फ्लो किया है कलेक्टर साइड, जो यहाँ पे होल्स हैं उसके साथ कंबाइंड हो जाएंगे इलेक्ट्रॉन्स, और कंबाइंड होकर यहाँ पे आईसी करंट फ्लो करना स्टार्ट कर देगा। ओके, आईसी करंट जिसे कलेक्टर करंट बोलेंगे, आईसी करंट। ओके, ये मेरा था NPN TRANSISTOR का वर्किंग प्रिंसिपल, कैसे मेरा करंट फ्लो कर रहा है NPN TRANSISTOR में। ओके, thank you. ये मेरा लेक्चर था NPN TRANSISTOR का, मटेरियल भी है, आप लोग नोट्स कर लीजिएगा इसे। Okay, thank you.